करते हैं बोर्ड पेपर 2018 सेट 1 से क्वेश्चन नंबर 10। तो यहाँ पे ये कह रहा है कि find the ratio in which P four m four comma m divides the line segment joining the point A two comma three and B six comma minus three, hence find m। तो ये कह रहा है कि अगर P A B को डिवाइड करता है किसी एक रेशियो के अंदर तो वो रेशियो पता करना है सबसे पहले, और फिर m की वैल्यू भी पता करनी है जो यहाँ पे P जो डिवाइड कर रहा है फोर कॉमा m। तो आ, सबसे पहले हम क्या करेंगे, इस क्वेश्चन को करने के लिए हम एक रफ डायग्राम बना लेंगे जिससे क्वेश्चन को समझने में आसानी हो जाएगी। तो जैसे अगर A और B यहाँ पे है और जो P है ये इस AB को डिवाइड कर रहा है, तो P का जो कोऑर्डिनेट है ये दिया हुआ है फोर कॉमा m और जो A का कोऑर्डिनेट दिया हुआ है ये है टू कॉमा थ्री और B का जो कोऑर्डिनेट दिया हुआ है ये है सिक्स कॉमा माइनस थ्री। तो अगर हम यहाँ पे वैल्यू पुट कर दें, जैसे कि यहाँ पे ये x और y हम ले लेंगे, जो पहला पॉइंट A है इसको x1 और y1 मान लेंगे, और जो दूसरा पॉइंट है सिक्स कॉमा माइनस थ्री इसको हम x2 और y2 पुट कर लेंगे। तो हम सबसे पहले क्या करते हैं, लेट करते हैं कि let P four comma m divides A two comma three and B six comma minus three in ratio m one is to m two. तो यहाँ पे जो रेशियो है ए पी ये एम वन है और पी से बी तक का जो रेशियो है ये एम टू है, तो ये दो रेशियो में डिवाइड हो रहा है। तो यहाँ पे जब भी ऐसा क्वेश्चन अगर आता है, जैसे P यहाँ पे ए बी को डिवाइड कर रहा है, तो यहाँ पे हम सेक्शन फॉर्मूले का इस्तेमाल करते हैं। तो by section formula, by section formula जो P है, जो ये बीच में जो ये पॉइंट है ए बी के, तो इसके लिए ये हम फॉर्मूला लगाते हैं। तो ये हो जाएगा four comma m is equal to m one x two plus m two x one upon m one plus m two. तो जो और एक और यहाँ पे कॉमा y के लिए भी हमें लिखना पड़ेगा, तो m one y two plus m two y one upon m one plus m two. तो क्योंकि अगर रेशियो निकालना है तो हम किसी भी एक कोऑर्डिनेट को कंपेयर कर सकते हैं। अभी क्योंकि यहाँ पे जो m है ये इस y के लिए है और जो एम वन और एम टू है ये पता नहीं है, तो इसीलिए सबसे पहले जो आ, जो x है, x कोऑर्डिनेट में ये 4 दिया हुआ है और यहाँ पे ये x कोऑर्डिनेट है, तो जब हम इसको कंपेयर करेंगे तो इसकी वैल्यू मतलब m1 और m2 की वैल्यू यहाँ से निकल सकती है, लेकिन यहाँ पे नहीं निकल सकता क्योंकि एक तो m1 और m2 पता नहीं है और यहाँ पे m पता नहीं है, तो मतलब y में मतलब तीन चीज़ें पता नहीं है, तो ऐसे पॉसिबल नहीं होगा कि इसको हम कंपेयर करके और वैल्यू निकाल लें। तो इसीलिए हम क्या करेंगे, 4 को मतलब जो x कोऑर्डिनेट है और इधर से जो x कोऑर्डिनेट है उसको हम इक्वेट करके ये वैल्यू निकाल सकते हैं, मतलब रेशियो निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले क्या है, जैसे m1, m1 तो हमको पता नहीं है तो ये हम लिख नहीं सकते। x2, यहाँ पे जो x2 है ये 6 है और फिर m2 ये भी हमको नहीं पता है, तो x और जो x1 है ये है 2 upon m1 plus m2 जो हमको पता करना है, कॉमा, तो ये जो नंबर रहेगा इधर जो y है ये सेम रहेगा, तो यहाँ पे हमें आ, कुछ नहीं करना है। इधर जो p है ये 4 कॉमा m है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम इक्वेट कर देंगे, इक्वेटिंग x कोऑर्डिनेट। तो अगर हम x कोऑर्डिनेट को इक्वेट करेंगे तो इधर से हो जाएगा 4 और इधर से six m one plus two m two, और जो डिनोमिनेटर में है m one plus m two. अब यहाँ पे जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो ये m one plus m two ये 4 से मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो जब 4 से मल्टीप्लाई करेंगे हम तो ये हो जाएगा four m one plus four m two is equal to six m one plus two m two. अब यहाँ पे जो एम वन और एम वन वाला जो नंबर होगा वो हम एक तरफ रख लेंगे, मतलब जो लाइक टर्म्स है वो एक तरफ रख लेंगे। तो ये आ जाएगा four m one minus six m one is equal to two m two minus four m two. तो अब यहाँ पे जैसे फोर माइनस सिक्स और एम वन एम वन है, तो जब हम इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ये आ जाएगा माइनस टू एम वन और इसमें टू माइनस फोर है तो ये आ जाएगा माइनस टू एम टू। तो यहाँ पे माइनस टू और माइनस टू है तो ये कम्प्लीटली कट हो जाएगा, सिर्फ m one is equal to m two आ जाएगा। तो इसका मतलब ये हो गया कि जो रेशियो है वो यहाँ पे एम वन और एम टू इक्वल है, तो यहाँ पे जो पी है वो मिड पॉइंट है, मतलब इसको हम एक और तरीके से लिख सकते हैं कि एम वन यहीं पे रह जाएगा और एम टू आ जाएगा नीचे और यहाँ पे आ जाएगा वन इज टू वन। तो इसका मतलब m one ratio m two, sorry ये एम टू है, तो ये आ जाएगा वन इज टू वन का रेशियो। मतलब देयरफॉर हम ऐसे बोल सकते हैं m sorry P is the mid point, P is the mid point of A B. तो अगर P मिड पॉइंट है तो मिड पॉइंट के लिए जो सेक्शन फॉर्मूला होता है ये होता है, अ, P four M four comma M is equal to जो भी हमने यहाँ पे लिखा था। तो यहाँ पे सबसे पहले जैसे यहाँ पे ये एम वन और फिर ये, अ, सिक्स है, तो जो ये वाला जो एक्स कोऑर्डिनेट है वो इस एक्स कोऑर्डिनेट के इक्वल होगा। तो यहाँ पर जो आंसर है ये तो फोर ही आएगा, लेकिन ये वाला जो m है अगर इस m को निकालना है क्योंकि जो y कोऑर्डिनेट है ये y कोऑर्डिनेट के इक्वल आ जाएगा, तो ये तो हो गया वन, यहाँ पे जो m1 है ये हो जाएगा वन मल्टीप्लाई जो y2 है तो y2 हो जाएगा यहाँ पे माइनस थ्री और फिर प्लस जो m2 है ये फिर से ये वन है और जो y1 है ये हो जाएगा थ्री अपॉन जो, अ, m1 और m2 है, m1 और m2 यहाँ पे वन इज टू वन है, तो ये हो जाएगा वन प्लस वन। जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा फोर कॉमा माइनस थ्री और प्लस थ्री अपॉन टू, मतलब कि ज़ीरो। तो जो m है अगर इक्वेट करेंगे y कोऑर्डिनेट को, अ, P four comma m, तो जो ये y कोऑर्डिनेट है जब y कोऑर्डिनेट के, अ, सामने रखेंगे तो ये आ जाएगा, क्योंकि मैं, अ, इधर नीचे स्पेस नहीं है तो मैं इसे ऊपर लिख रहा हूँ। तो जो m है m is equal to minus three plus three is equal to zero upon two zero. तो जो m की वैल्यू है यहाँ पे ये आ जाएगा ज़ीरो और ये हमारा आंसर हो जाएगा। तो क्योंकि m की वैल्यू निकालने के लिए बोला था तो एक तो हमने m की वैल्यू निकाला, एक रेशियो निकालने के लिए बोला था, तो ये वन इज टू वन। तो इसमें दो चीज़ें पूछ रखी थी और ये हमारा कंप्लीट हो गया। तो इस तरीके से जो क्वेश्चन नंबर टेन है ये हम कर लेंगे।